सारे व्यूवर्स को मेरी राम राम। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आप सबको एक बड़ी दुखद अपडेट देने जा रहा हूँ। वैसे तो मुझे ये अपडेट आपको एक दिसंबर को ही दे देनी चाहिए थी जब ये न्यूज़ आई, बट मेरा मन नहीं मान रहा था कि मैं अपने स्टूडेंट्स को, अपने बच्चों को, अपने विद्यार्थियों को कोई दुखद समाचार दूँ। लेकिन बहुत सोचने के बाद मैंने ये डिसाइड किया कि ये समाचार देना भी तो बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैं ये वीडियो आज बना रहा हूँ। देखो भाई, 2019 के रिज़ल्ट पे स्टे लग गया है। भाई स्टे तो पहले ही मुझे मालूम था कि लगेगा ही लगेगा। चार पाँच महीने पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसके माध्यम से मैंने आपको बताया था कि इस पे court case हो गया है या होने वाला है, क्योंकि 2019 Ssc cgl का जो मेन एग्ज़ाम हुआ था तीन शिफ्ट्स में हुआ था। शायद वो थी 14 नवंबर, पंद्रह नवंबर, 16 नवंबर और 18 नवंबर। 14 नहीं सॉरी, 15 नवंबर, 16 नवंबर और 18 नवंबर, तीन शिफ्ट्स में हुआ था। 15 और 16 नवंबर की शिफ्ट्स तो ठीक थी, लेकिन 18 नवंबर की शिफ्ट अनएक्सपेक्टेड इजी आ गई थी, बहुत इजी आ गई थी। तो भैया जब ऐसा होता है तो सब बच्चों के साथ न्याय तो हो ही नहीं पाता, अन्याय तो कुछ बच्चों के साथ होना ही होना होता है। तो इस चीज़ को देखते हुए जब normalisation के बाद रिजल्ट आया तो वो स्टूडेंट जिनको पूरी उम्मीद थी कि उनका हो जाएगा, यानी 18 नवंबर के शिफ्ट वाले बच्चे जिनका बहुत अच्छा पेपर हुआ था, जो बहुत गदगद थे, उनके तो normalisation में इतने नंबर कम हो गए कि वो उस एग्ज़ाम को क्रैक नहीं कर पाए। और 15 और 16 नवंबर वाली शिफ्ट्स के कई बच्चों के नंबर इतने ज़्यादा बढ़ गए कि वो मैक्सिमम मार्क्स से भी ऊपर मार्क्स उनके चले गए। तो भाई ये चीज़ें normalisation में क्यों होती हैं, मेरी समझ से बाहर है। normalisation का ये एक तरीका भी थोड़ा सा गलत है। और दूसरा, पेपर सेटर को भी बहुत सोचना चाहिए कि इतने, इतनी अनिश्चितता क्यों, इतनी अनइक्वालिटी क्यों कि कोई शिफ्ट इतनी इजी और कोई शिफ्ट इतनी टफ। तो भाई बड़े दुख की बात है कि इस एग्ज़ाम पे स्टे लग गया है, लेकिन मैंने पहले ही अपडेट आपको दे दी थी कि इसमें स्टे लगने के पूरे पूरे चांसेस हैं जो court case हुआ है। और ये भी बताया था कि इससे ना केवल 2019 के एस्पायरेंट्स अफेक्टेड होंगे, बल्कि इसका इफेक्ट 2020 और 2021 पे ही जाएगा और यहाँ तक कि नहीं 2022 तक भी जाने की संभावना है। और वही हुआ। अब देखिए, इस स्टे जो 1 दिसंबर को लगा है, इसकी नेक्स्ट हियरिंग की डेट 12 अप्रैल 2022 दी गई है और 2019 के रिजल्ट की डेट दी गई थी 15 फरवरी 2022।
अब 15 फरवरी 2022 को तो रिजल्ट निकल ही नहीं सकता, कोई आसार ही नहीं है क्योंकि स्टे लगा हुआ है। तो इसलिए अब 12 अप्रैल को ही पता चलेगा कि इसका रिजल्ट कब दिया जाएगा, या अभी दिया भी जाएगा या और आगे स्टे कंटिन्यू करेगा। तो जब इस रिजल्ट 2019 का ही नहीं आएगा तो हम 2020 और 2021 के रिजल्ट की कैसे उम्मीद कर सकते हैं? और फिर 2022 के स्टूडेंट्स, 2022 तो आ ही गया, वो भी कहाँ तक बच्चे वेट करेंगे? भाई इतनी फ्रस्ट्रेशन बच्चों को हुई है कि पूछिए मत। ये सब देखते हुए मेरा मन भी बहुत बहुत भारी है। जब रिजल्ट लेट होता है या डिले होता है तो इसका इफेक्ट सिर्फ रिजल्ट तक ही सीमित नहीं रहता। अब बच्चों की ज्वाइनिंग भी लेट होगी, सब कुछ लेट होगा, बच्चों को फ्रस्ट्रेशन भी होगी, बच्चे कितने परेशान होंगे। ना केवल बच्चे, उनकी फैमिलीज, उनके माता-पिता, भाई-बहन भी कितने परेशान होंगे। इतनी फैमिलीज को परेशानी देने वाले की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होनी चाहिए, ज़रूरी है भाई। इन बच्चों को जिसने इतना परेशान किया है या जो कारण है वो परेशान कर रहे हैं इन बच्चों को, जो कारण, उस कारणों का जो जिम्मेवार है उसको भी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल ठहराया जाना चाहिए। ये कितना ज़रूरी है अब आप ही बताएं। देखिए 2013 में भी स्टे लगा, court case हुआ, 2017 में भी हुआ, लेकिन क्या हुआ? सिर्फ डिले और बच्चों को फ्रस्ट्रेशन, किसी को कुछ नहीं, कोई एविडेंस नहीं मिला कि इसमें कुछ हुआ या नहीं। वही नॉर्मली रिजल्ट आया, नॉर्मली सब कुछ, लेकिन सिर्फ डिले हुई, बच्चों को फ्रस्ट्रेशन हुई। तो भैया कोर्ट केसेस में पिछले एक्सपीरियंस देखिए, सिवाय फ्रस्ट्रेशन और डिले के कभी किसी को कुछ नहीं मिला। बहुत दिक्कतें हैं, इसलिए हमारी जो भी सिस्टम में खामियां हैं उसको दूर करनी चाहिए। और सबसे पहली जो कि मैं अपनी हर वीडियो में बताता हूं कि normalisation की खामियों को देखते हुए हमें कम से कम मेंस एग्जाम जो है Ssc cgl का वो एक ही शिफ्ट में कराना चाहिए, ताकि हमें उससे होने वाली खामियों से बचा जा सके और हर बच्चे को एक जैसे ही क्वेश्चन मिले, एक ही क्वेश्चन पेपर मिले, जिससे किसी भी बच्चे को ये ना हो कि मेरा टफ आई है शिफ्ट या मेरी इजी आई है शिफ्ट। तो सिर्फ मेरी ये डिमांड नहीं थी, बल्कि हर टीचर और हर स्टूडेंट भी यही चाहता था, और हम सब की आवाज़ ssc के कानों तक पहुंची और उन्होंने 2020 को एक ही शिफ्ट में लेने का फैसला लिया। ये एक अच्छी पहल है, लेकिन ये अच्छी पहल ज़रूर है, लेकिन ये अच्छी पहल 2020 के लिए है भाई, 2019 वालों का क्या करें जिसमें स्टे हो गया। और इस स्टे की अगली डेट 12 अप्रैल 2022 निश्चित हुई है, उससे पहले रिजल्ट आने की कोई संभावना नहीं है। अब जो हुआ इसका तो आगे ही देखना होगा, लेकिन मेरी तीन राय ज़रूर हैं। मैं इस वीडियो के माध्यम से अपने कैंडिडेट्स को सामने, ssc के सामने, सबके सामने मैं तीन राय रख रहा हूं। सबसे पहली मेरी राय ये है कि जो भी इस पेपर को सेट करते हैं उनकी पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होनी चाहिए। अगर इन एग्ज़ाम्स में इतनी ज़्यादा अनइक्वालिटी होती है कि कोई एग्ज़ाम बहुत ज़्यादा टफ और कोई एग्ज़ाम बहुत ज़्यादा इजी आ जाता है, तो उनकी पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होनी चाहिए और उसके लिए उनको पुनिश किया जाना चाहिए, ताकि पेपर सेटर इतनी लापरवाही से पेपर सेट ना करे, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझते हुए पूरी मेहनत और लगन के साथ पेपर सेट करे और सब बच्चों को एक जैसा पेपर ही लगभग लगभग हो। ठीक है, 19-20 तो चलता है, आटे में नमक तो चलता है, लेकिन बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए। normalisation का मतलब ये कभी नहीं है कि बहुत ज़्यादा डिफरेंस हो उसको नॉर्मलाइज किया जाए। वो इसलिए है कि अगर थोड़ा बहुत डिफरेंस आ जाता है, आटे में नमक आ भी जाता है, तो उसको ठीक करने के लिए normalisation होना चाहिए। मेरी दूसरी राय ये है कि प्री एग्ज़ाम को, जो भी ssc cgl के प्री एग्ज़ाम होता है, वो कम से कम शिफ्ट में होना चाहिए। जितनी कम शिफ्ट्स में लिया जा सके उतनी कम शिफ्ट में लिया जाना चाहिए और मेंस तो केवल एक ही शिफ्ट में लिया जाना चाहिए, ताकि मेंस में तो normalisation का चक्कर रहना ही नहीं चाहिए। और प्री में भी जो कम से कम शिफ्ट्स में होगा और अनइक्वलिटी एग्जाम्स में बहुत कम होगी तो normalisation में बहुत मामूली अंतर आएगा, तो जिससे फ़र्क नहीं पड़ेगा। आगे कोर्ट केसेस होने की संभावनाएँ ख़त्म हो जाएंगी और स्टूडेंट्स के साथ भी न्याय होगा और वो फ्रस्ट्रेशन से बच सकेंगे। मेरी तीसरी और अंतिम राय उन एस्पिरेंट से हैं जो ssc cgl के exam दे रहे हैं या दे चुके हैं या देंगे। उनसे मेरी ये गुजारिश है कि वो सिर्फ ssc cgl के भरोसे ही ना रहें, वो इसके साथ साथ दूसरे भी कंपटीशंस की तैयारी रखें, दूसरे भी पेपर दें, जैसे बैंकिंग के भी पेपर ज़रूर दें। आपने देखा है कि बैंकिंग के पेपर विद इन सिक्स और एट मंथ्स ही आपको ज्वाइनिंग भी मिल जाती है, तो वो पेपर ज़रूर दें और जब तक इधर आपका रिजल्ट नहीं आता है आप उसको इजीली ज्वाइन कर सकें और इस एग्ज़ाम्स की डिले की फ्रस्ट्रेशन से बच सकें। हाँ, कुछ स्टूडेंट्स का ये कहना ज़रूर है और ये सच भी है कि इंसान अगर एक दायरे में फंस जाता है तो उससे निकल पाना बड़ा मुश्किल है। यानी जो बैंक में चले जाएंगे उनको फिर बैंक से निकल कर तैयारी करना और इधर आना, उसके मामले में कुछ सुस्ती भी हो जाएगी, कुछ मुश्किल भी हो जाएगा, ये सच्चाई ज़रूर है। लेकिन वो स्टूडेंट्स जो थोड़ा इससे मोनेटरी कमज़ोर हैं उन्हें तो ये ज़रूर कर लेना चाहिए, और जो अगर मोनेटरी स्ट्रोंग है तो ठीक है भाई, वो वेट कर भी सकते हैं। बट फिर भी मेरी ये राय है कि आप बैंकिंग की ओर अपने रुझान ज़रूर रखो और तब तक उसको ज्वाइन कर लो जब तक इधर नहीं आ सकते। और अगर आप बैंक में सही से सेट हो जाते हैं तो वहीं रहें, और अगर आपकी ड्रीम पोस्ट ssc cgl की ही कोई पोस्ट है तो साथ साथ तैयारी करके इधर आएँ और इस फ्रस्ट्रेशन और डिले से बचें। और लास्ट में मैं आपको बड़े दुख के साथ बताना चाह रहा हूँ कि जो ssc cgl 19 का मेन रिजल्ट 15 फरवरी को आना था, बल्कि कुछ स्टूडेंट्स ने तो इससे पहले भी उम्मीद लगाई हुई थी कि शायद इससे पहले ही ssc रिजल्ट दे दे, तो भाई वो रिजल्ट आने वाला नहीं है, उसके कोई आसार नज़र नहीं आ रहे, क्योंकि उस पर स्टे लगने की वजह से नेक्स्ट डेट इसकी फिक्स हुई है 12 अप्रैल 2022। तो भाई उससे पहले रिजल्ट के आने के कोई आसार नहीं है। उसके बाद भी क्या होता है इसकी भी मैं जैसे ही कोई अपडेट होती है मैं आपको ज़रूर दूंगा। और इसके साथ साथ जैसा कि कहा जा रहा है कि cet और nra आगे एग्ज़ाम्स में आने वाला है, उसकी भी अभी कोई स्पष्ट गाइडलाइंस नहीं आई हैं कि कब से ये स्टार्ट होगा। सिर्फ अफवाहें हैं या हवा में तीर फेंक रहे हैं कि 2021 में होगा, 2022 में होगा। भाई जब भी इसके बारे में कोई स्पष्ट गाइडलाइंस आएंगी मैं आप तक ये न्यूज़ ज़रूर पहुंचाऊंगा और आपको इसके बारे में ज़रूर से ज़रूर अपडेट दूंगा। Thank you.